सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
Udise plus portal 2024-25 हुआ शुरू। सत्र 2023-24 के विद्यार्थियों को प्रोग्रेसिव मॉड्यूल से इस प्रकार करें update. Studying in same school, left school with TC या विथआउट टीसी। जी हाँ साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रत्येक वर्ष यूडाइस भरवाई जाती है, लेकिन पिछले वर्ष udise portal में एक परिवर्तन किया गया कि यूडाइस को udise plus portal पे स्थानांतरित कर दिया गया। अब हमें जो विद्यालय की यूडाइस भरनी है वो udise plus portal के माध्यम से भरनी है। पिछले वर्ष भी udise plus portal को हमने उपयोग में लिया है और इस वर्ष भी लेंगे। सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के विद्यार्थियों को जो प्रोग्रेसिव मॉड्यूल के माध्यम से हमें प्रमोट करना है, रिपीट करना है या फिर उसको दर्शाना है, टीसी ले गया है विद्यार्थी को तो लेफ्ट स्कूल विथ टीसी या विदाउट टीसी, तो इस तरह का जो भी ऑप्शन आता है यानी प्रोग्रेसिव मॉड्यूल को जो अपडेट करने के संबंध में जानकारी है वो आज हम साझा करेंगे। सत्र दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए udise plus portal है वो शुरू हो चुका है। इसके अंतर्गत हम कई तरह की बातें करेंगे, जैसे दो हज़ार तेईस चौबीस में जो अभी ये पेंडिंग दिखा रहे हैं वो, और इसके अलावा ड्रॉप बॉक्स में जो विद्यार्थी है तो ड्रॉप बॉक्स को आप किस तरह से खाली करेंगे, यानी ड्रॉप बॉक्स में Entry किस प्रकार करेंगे ताकि विद्यार्थी को और दूसरे स्कूल वाले हैं वो अपने मॉड्यूल के माध्यम से ले सके। इसके अलावा एनरोलमेंट डिटेल जो जीरो जीरो शो हो रही है वो किस तरह से अपडेट होगी। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यूडाइस का एक portal मैंने ऑन कर रखा है, स्कूल डिटेल ग्रेड वाइज 2024-25 लिखा आ रहा है, लेकिन एनरोलमेंट जीरो है, बॉयज़ भी जीरो, गर्ल्स भी जीरो। यहाँ पर भी आप देख पा रहे हैं कि कुछ भी नहीं है, लेकिन व्यू और मैनेज के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ से भी नहीं हो रहा। तो यहाँ संख्यात्मक रूप में हम किस तरह से दर्शाएंगे, तो इस तरह से पूरी बात करेंगे आज के इस वीडियो में। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मोतीलाल कनौजिया और आप देख रहे हैं Royal Teacher. चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो और बताते हैं आपको udise plus portal पर आपको किस तरह से Entry करनी है, प्रोग्रेसिव मॉड्यूल में आप क्या Entry करेंगे और कैसे करेंगे। वीडियो हो सकता है लंबी हो लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, अंत तक जरूर देखें। गूगल में जाकर आपको टाइप करना है udise plus और udise plus के साथ ही आपके सामने वेबसाइट आ जाती है udise plus की। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक बात ध्यान में बता दूं कि अब अभी आपको sdms portal ही अपडेट करना है। S D M S student database management system, तो स्टूडेंट मॉड्यूल को आप डायरेक्ट यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं जहाँ स्टूडेंट लिखा आ रहा है, अन्यथा आप डाइस से भी ओपन कर सकते हैं। udise plus लिखा हुआ आ रहा है, वहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। जब आप udise plus से ओपन करते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा, now your school visit portal. उसके बाद आपको जाना होगा यूडाइस स्कूल डाटा कैप्चर के अंतर्गत, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। तो यूडाइस का डाटा कैप्चर फॉर्मेट है वो यूडाइस लॉगिन के माध्यम से आपके सामने ओपन होगा, लेकिन उससे पहले आपसे पूछा जाएगा कौन से मॉड्यूल में Entry करनी है, स्कूल एंड फैसिलिटी में करनी है, स्टूडेंट मॉड्यूल में करनी है, टीचर मॉड्यूल में करनी है या रिपोर्ट मॉड्यूल देखना है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ अभी स्टूडेंट मॉड्यूल में ही Entry करनी है। प्रोग्रेसिव जो मॉड्यूल है वो स्टूडेंट मॉड्यूल के अंतर्गत आता है। प्रोफाइल एंड फैसिलिटी में भी जाएंगे तभी वो अभी ओपन नहीं हुआ है, टीचर मॉड्यूल ओपन नहीं हुआ है, लेकिन जब भी ओपन होगा आपको बता दिया जाएगा। तो इसके लिए अभी आप स्टूडेंट मॉड्यूल को ओपन कीजिए। स्टूडेंट मॉड्यूल को ओपन करते ही आपके सामने करंट एकेडमिक ईयर 2024-25 लिखा आ जाएगा। नीचे स्नैपशॉट में आपको 23-24 लिखा आएगा। अटेंशन में ये मैसेज भी आपको मिल चुका होगा कि आपका ये एकेडमिक ईयर 2024-25 के लिए जो है उसमें आप Entry कर सकते हैं। अर्थात यहाँ पे लिखा है academic year 2024-25 has started, please entail any student related task accordingly. According उसके अनुसार स्टूडेंट की जो भी टास्क है आप कंप्लीट कीजिए। 24-25 के ऊपर आपको Entry करनी है, आप Entry कीजिए यानी क्लिक कीजिए। आपके सामने स्कूल की इन्फॉर्मेशन शो होगी, आप इसको क्लोज कीजिए। तो आपके सामने जो स्कूल डिटेल है ग्रेड वाइज वो यहाँ पे आ जाएगी। यहाँ पे सभी विद्यार्थी जीरो जीरो ही शो करेंगे। पहले यानी हमें अभी हमने किसी भी प्रकार की कोई Entry नहीं की है, इसलिए जीरो शो करेंगे। इसके बाद जब हम Entry करेंगे तो यहाँ पे बॉयज़ और गर्ल्स में आ जाएगा और यहाँ पे टोटल भी आ जाएगा। Entry करने के लिए हमारे सामने कई तरह के ऑप्शन हमारे सामने आते हैं, जैसे स्कूल का डैशबोर्ड है, स्कूल की प्रोफाइल है, वो आप अपने आप चेक कर लीजिए। मैं आपको यहाँ से ऑप्शन दिखाता हूँ, जैसे लिस्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट की, ऑल स्टूडेंट की लिस्ट देखना चाहते हैं, एक्टिव स्टूडेंट कौन-कौन से हैं तो वो भी आपको अभी जीरो ही शो करेंगे। 24-25 में लिस्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट के अंतर्गत जो एक्टिव है वो जीरो शो करेंगे। उसके बाद आता है ड्रॉप बॉक्स स्टूडेंट, तो ड्रॉप बॉक्स आपको ओपन करना है। तो ड्रॉप बॉक्स में आपको स्टूडेंट की डिटेल है वो अपडेट करनी है, यानी ड्रॉप बॉक्स में जो भी स्टूडेंट है पिछले ईयर के 2023-24 के उसको आपको अपडेट कर लेना है। अब अपडेट करने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे देखिए साइड में अपडेट ड्रॉप बॉक्स स्टेटस आ रहा होगा और यहाँ पे एक चेक बॉक्स आ रहा है, इसको क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद नीचे के ऑप्शन आपके शो करेंगे। तो स्टूडेंट का जो वर्तमान स्टेटस है वो आपको अपडेट कर लेना है यहाँ से, जैसे स्टूडेंट का स्टेटस क्या है और रिमार्क क्या है, इन दोनों के अंतर्गत सेलेक्ट करके आपसे पूछा जाएगा कि स्टूडेंट के संबंध में कि student left school without TC या currently mark drop out, drop out है या फिर वो स्कूल छोड़ चुका है with TC, non drop out है, school left school without TC non drop out, left school with TC currently mark drop out, जो भी ऑप्शन सूटेबल हो उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। दूसरा जो ऑप्शन आता है स्टडिंग इन सेम ब्लॉक या अदर ब्लॉक अदर स्कूल, तो रिमार्क डालकर आपको यहाँ से उसको अपडेट कर देना है। ड्रॉप बॉक्स में आपको Entry करना आवश्यक है। ड्रॉप बॉक्स को अगर इस तरह से Entry करेंगे तो ड्रॉप बॉक्स में है वो सक्सेसफुली Entry हो जाएगी। उसके बाद जो अगला ऑप्शन आता है वो आता है इनएक्टिव स्टूडेंट। तो इनएक्टिव के ऊपर जो आपके विद्यार्थी इनएक्टिव थे वो शो करेंगे। उसके बाद है एक्टिव स्टूडेंट 2023-24, तो 23-24 में जो भी स्टूडेंट एक्टिव थे वो यहाँ पे एक्टिव स्टूडेंट के लिस्ट में शो करेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं आपको दिखा रहा हूँ एक्टिव स्टूडेंट की लिस्ट, तो एक्टिव स्टूडेंट जो भी है वो आपको यहाँ पे दिखा देंगे कौन कौन से विद्यार्थी थे आपके सत्र 2023-24 में। ऑल ओवर टोटल ऑल कितने विद्यार्थी थे वो भी आपको यहीं पे शो करेंगे। काउंटिंग आप इसको देख लीजिए। अब आपको इसको सभी को है वो सत्र 2024-25 में लेकर आना है प्रोग्रेशन एक्टिविटी के माध्यम से। इसके लिए आपको क्या करना होगा कि यहाँ पे देखिए प्रोग्रेशन एक्टिविटी, जिसे प्रोग्रेसिव एक्टिविटी भी बोला जाता है, तो प्रोग्रेशन एक्टिविटी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके अलावा दोस्तों कुछ और बात भी आपको बता देते हैं, जैसे सेक्शन मैनेजमेंट है तो सेक्शन का मैनेजमेंट करने के लिए है, किसी विद्यार्थी का सेक्शन शिफ्ट करना है तो सेक्शन शिफ्ट करने के लिए भी ऑप्शन है। इंपोर्ट मॉड्यूल, किसी विद्यार्थी को हमने दूसरी स्कूल से लिया है या दूसरे स्कूल से वो टीसी लेकर आया है तो इंपोर्ट मॉड्यूल से उसको इंपोर्ट कर सकते हैं। और इसी तरह हमारे स्कूल से अगर कोई विद्यार्थी टीसी कटवा के गया है, transfer certificate module mark drop out, तो इस तरह से हम उसको भी यहाँ पे दिखा सकते हैं। जब हम प्रोग्रेशन मॉड्यूल के ऊपर क्लिक करेंगे तो प्रोग्रेशन मॉड्यूल के अंतर्गत हमें कुछ भी ऑप्शन नहीं छेड़ना है। सबसे पहले गो बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसमें भी अगर आप समरी देखना चाहते हैं तो आपकी समरी दिखा देगी, प्रोग्रेशन समरी सेक्शन वाइज देखना चाहते हैं तो भी दिखा देगी, लेकिन ध्यान में रहे कि फाइनलाइज आपको नहीं करना है। फाइनलाइज यानी सबमिट और लॉक आपको अभी नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ आपको प्रोग्रेशन मॉड्यूल को अपडेट करना है। इसलिए गो बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो आपके सामने इस तरह का पेज खुलेगा जिसमें आपको list of student eligible for progression from the academic year 2023-24 to 24-25, ये लाइन आप देख पा रहे हैं, यह लिखी आ रही है। तो यहाँ से नीचे की ओर जो क्लास और सेक्शन लिखा आ रहा है उसके ऊपर क्लिक करके गो बटन के ऊपर क्लिक कीजिए। तो यहाँ से आपको विद्यार्थी की लिस्ट है वो ओपन हो जाएगी। जो 2023-24 में विद्यार्थी आपके थे वो सारे यहाँ पे शो करेंगे। अब एक एक विद्यार्थी को प्रोग्रेशन स्टेटस उसका अपडेट कीजिए, यहाँ से उसके कितने मार्क्स आए वो अपडेट कीजिए, number of day school attend कितनी की है 2023-24 में वो लिखिए, स्कूलिंग स्टेटस उसका क्या रहा वो, और क्लास एंड सेक्शन प्रमोट यानी कौन सी कक्षा में प्रमोट हो रहा है वो। प्रोग्रेशन मॉड्यूल में अपडेट करने पर हमें सबसे पहला ऑप्शन मिलता है प्रमोटेड विथ एग्जामिनेशन, यानी एग्जाम देखने के साथ वो प्रमोट हुआ है, या नॉट पास या रिपीटर। इसी तरह promote without examination, discontinue before examination, इस तरह के ऑप्शन हमें मिलते हैं। जो भी सुटेबल हो वो हमें सेलेक्ट करना है। स्कूलिंग स्टेटस के अंतर्गत हमें सेलेक्ट करना है कि स्टडिंग इन सेम स्कूल, यानी सेम स्कूल में भी वर्तमान में पढ़ रहा है या फिर वो लेफ्ट स्कूल विथ टीसी या विदाउट टीसी जा चुका है। और इसके बाद आता है class and section to be promoted, तो क्लास में कौन सी क्लास में प्रमोट होगा वो सेक्शन सेलेक्ट करना है। यहाँ जो स्टेटस पेंडिंग आ रहा है वो आपको ग्रीन कलर से शो कर देगा। प्रोग्रेशन की डेट एन ए ही रही है और यहाँ से आप इसको अपडेट कर दीजिए। जो अपडेट का ऑप्शन आ रहा है उसके आपको अपडेट कर लेना है। तो आपके पास एक मैसेज आ जाएगा, स्टूडेंट डिटेल अपडेट सक्सेसफुली।
यानी कि जिस विद्यार्थी को आपने अपडेट किया है वो सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। प्रमोट की क्लास है वो उसकी आ चुकी है, अगली क्लास आ चुकी है, यानी पहले फर्स्ट क्लास शो करी थी, अब वो सेकंड में आ चुका है। यहाँ पे स्टेटस डन है, कब अपडेट किया है वो भी है, वो सारा शो कर देगा। इस तरह आप अपने सभी विद्यार्थियों को एक एक करके प्रमोट कीजिए और प्रोग्रेशन जो मॉड्यूल है उसको अपडेट कीजिए। धन्यवाद साथियों, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।